उपन्यासकार Vrindavan lal Verma का अपना जीवन एक उपन्यास से कम उतार चढ़ाव भरा नहीं है। जब वे पैदा हुए, उनका परिवार बहुत साधारण हैसियत का था। जिम्मेदारियां बहुत थीं। ग्यारह साल की उम्र में उनका विवाह हो चुका था। 1916 में वकील बन जाने तक वे अपने लिए एक भी गर्म कपड़ा नहीं बनवा सके थे। उनके पूर्वज अपनी वीरता और देशभक्ति के लिए विख्यात थे। वकालत से समय निकालकर Vrindavan lal Verma ने Maeterlinck, Anatole France, Moliere, Maupassant, Emerson, Tolstoy और पुश्किन की किताबें पढ़ीं। एक तरफ गुलामी थी, दूसरी तरफ समाज में गैर बराबरी और कुरीतियों का बोलबाला था। वर्मा जी विवशता में जी रहे समाज की शक्ति बने। लोक रिवाज और लोकगीतों को उन्होंने अपने पात्रों की सरस बोली बानी बना दिया। उनके कथा संसार के स्त्री पुरुष बुंदेलखंड की प्रकृति के चप्पे चप्पे से प्यार करते हैं। वर्मा जी की रचनाओं में लोकगीत जगह जगह कथानक का हिस्सा बन जाते हैं। बुंदेलखंड की गाथाओं का अनिवार्य हिस्सा रही है बेतवा। वर्मा जी के उपन्यासों में भी बेतवा नदी प्रचंड प्रवाह में अपने ही किनारों को काटते हुए दहाड़ती है। लगातार बारिश हो रही है, हवा का तांडव सबको हिलाए हुए है। ऐसी भयानक स्थिति में भी उनके उपन्यास लगन की नायिका रामा बेतवा को पार करती है। कुंवर सिंह को प्यार करने वाली कुमुद बेतवा में बैठती है। बेतवा के तेज प्रवाह और घोर बारिश के बीच लक्ष्मीबाई की घुड़सवार सेना ने रास्ता बनाया। बेतवा को एक पात्र के रूप में वर्मा जी ने अपनी रचनाओं में शामिल किया है। सिर्फ किले ही नहीं, नदियां भी इतिहास बनाती हैं, इतिहास की गवाह होती हैं। Vrindavan lal Verma के नारी पात्र अगर प्रेम करना जानती हैं तो उसके लिए मर मिटना भी स्वीकार करती हैं। दासी होकर भी kachnaar राजा दिलीप सिंह से मान सम्मान पूर्वक विवाह की शर्त रखती है। mrignayani पर्दे का विरोध करती है, अपने गांव की नदी का पानी ग्वालियर के किले तक पहुंचाने की शर्त रखती है। दुर्गावती अकबर से टक्कर लेती है तो लक्ष्मीबाई अंग्रेजों को मुंह तोड़ जवाब देती है, मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी। कदम कदम पर बुंदेलखंड की वीर गाथाएं Vrindavan lal Verma का पीछा करती रहीं। बुंदेलखंड की आत्मा का भूगोल उनसे अधिक कोई नहीं जान सका। उनका समग्र लेखन सामान्य जनजीवन के दुख दर्द और संघर्ष की अमर गाथा है। राजा मानसिंह और गुजरी रानी mrignayani की छत्र छाया में परवान चढ़ी ग्वालियर घराने की गायकी का बहुत सुंदर वर्णन वर्मा जी ने अपने उपन्यास mrignayani में किया है। संगीत, शिकार और कुश्ती वर्मा जी के शौक थे।
रूस के हिंदी विशेषज्ञ वारानिकोव और इतिहासकार डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल से उनका गहरा संबंध रहा। Vrindavan lal Verma के पहले उपन्यास gadhkundar को पढ़कर ओरछा के शासक वीर सिंह जूदेव द्वितीय इतने खुश हुए कि उन्होंने वर्मा जी को एक हज़ार बीघा ज़मीन श्यामसी गाँव के पास दी। श्यामसी वर्मा जी की रचना स्थली थी। बाद में ये ज़मीन गरीबों में दान कर Vrindavan lal Verma झांसी आकर रहने लगे। वर्मा जी के सुपुत्र श्री सत्यदेव वर्मा ने मयूर प्रकाशन शुरू करके वर्मा जी की रचनाओं के स्तरीय प्रकाशन किए। वे छाया की तरह अपने पिता के रचना कर्म में हमेशा साथ रहे। पंडित अमृतलाल नागर का मानना था कि वर्मा जी ने अपने साहित्य द्वारा इतिहास का निर्माण किया। Vrindavan lal Verma सिर्फ़ इतिहासकार बनकर रह जाते तो आज बुंदेलखंड की आत्मा के वे जीवंत प्रसंग हमारे सामने न होते, जो उपन्यासों के रूप में बीते हुए वर्तमान की महान गाथा के अमर प्रसंग बन गए हैं। अपनी विश्व प्रसिद्ध चर्चित कृति mrignayani के रचना प्रसंग में Vrindavan lal Verma लिखते हैं, उन्नीस सौ उनचास के अंत में सम्मानित पाठिका महारानी साहब ग्वालियर श्रीमती विजया राजे सिंधिया ने मुझसे mrignayani और मानसिंह तोमर के ऐतिहासिक रूमानी कथानक पर उपन्यास लिखने का अनुरोध किया। उन दिनों toote kante उपन्यास समाप्ति पे आ रहा था। उसको समाप्त करके कुछ लिखने की वांछा मन में थी ही। अवसर पाते ही मैंने उस कथानक की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का अध्ययन आरंभ कर दिया। जिन स्थानों का संबंध उपन्यास की मुख्य कथा से है, उनका भ्रमण भी किया। मानसिंह तोमर चौदह सौ छियासी से 1516 ईस्वी तक ग्वालियर का राजा रहा। इतिहास लेखक फरिश्ता ने मानसिंह को वीर और योग्य शासक बतलाया है। अंग्रेज़ इतिहास लेखकों ने मानसिंह के राज्यकाल को तोमर शासन का स्वर्ण युग कहा है। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत और सोलहवीं शताब्दी के प्रारंभ को राजनीतिक और आर्थिक दृष्टि से भारतीय इतिहास का कराल, कठोर और काला युग कहें तो अतिशयोक्ति न होगी। उत्तर में सिकंदर लोदी और उसके सहयोगियों के परस्पर युद्ध तथा दोनों द्वारा घोर जन पीड़न, राजस्थान में राणा कुंभा का अपने बेटे के ही हाथ से विष द्वारा वध और उसके बाद वहां की अराजकता, गुजरात में महमूद बघर्रा के अगणित विजन और रक्तपात, मालवा में गयासुद्दीन खिलजी और उसके उत्तराधिकारी नसीरुद्दीन के अत्याचार और अय्याशी, दक्षिण में बहमनी सल्तनत और विजयनगर राज्य के युद्ध और बहमनी सल्तनत का पाँच सल्तनतों में बिखर जाना, जौनपुर, बिहार और बंगाल में पठान सरदारों की निरंतर नोच खसोट और इन सब के लगभग बीच में ग्वालियर।
ग्वालियर पर सिकंदर लोदी के पिता बहलोल ने आक्रमण किए, फिर सिकंदर ने ग्वालियर का कचूमर निकालने में कसर नहीं लगाई। सिकंदर ग्वालियर पर पाँच बार वेग के साथ आया। पाँचों बार उसे मानसिंह के सामने से लौट जाना पड़ा। उसके दरबारी इतिहास लेखकों, अखबार नवीसों ने लिखा है कि मानसिंह ने प्रत्येक बार सोना चांदी देने का वादा सोना चांदी नहीं देकर टाला। आश्चर्य है, सिकंदर से एक कठोर योद्धा मान भी लेता था। अंत में सिकंदर को 1504 में आगरा का निर्माण इसी मानसिंह तोमर को पराजित करने के लिए करना पड़ा। इसके पहले आगरा एक नगण्य सा स्थान था तो भी सिकंदर सफल न हो पाया। ग्वालियर पर घेरा डालकर नरवर पर चढ़ाई कर दी। नरवर ग्वालियर राज्य में था, उस पर दावा राज सिंह कछवाहा का था। राज सिंह ने सिकंदर का साथ दिया तो भी नरवर वाले ग्यारह महीने तक लगातार युद्ध में छाती अड़ाए रहे। जब खाने को घास और पेड़ों की छाल तक अलभ्य हो गई, तब उन लोगों ने आत्मसमर्पण किया। फिर सिकंदर ने मन की जलन नरवर स्थित मंदिरों और मूर्तियों पर निकाली। वो छह महीने इसी उद्देश्य से नरवर में रहा। ऐसे युग में इतने संकटों में भी मानसिंह हुआ। उसने तथा उसकी रानी mrignayani ने जो कुछ किया, उसका प्रत्यक्ष प्रमाण आज भी हमारे सामने है। ग्वालियर किले के भीतर मान मंदिर और गुजरी महल हिंदू वास्तुकला के अत्यंत सुंदर और मोहक प्रतीक हैं तथा ध्रुपद और धमार की गायकी और ग्वालियर का विद्यापीठ, जिसके शिष्य तानसेन थे, आज भी भारत भर में प्रसिद्ध हैं। जिसको मुगल वास्तु और स्थापत्य कला कहते हैं, वो क्या मानसिंह के ग्वालियर के शिल्पियों की देन नहीं है? महाकवि टैगोर ने ताजमहल को काल के गाल का आँसू कहा है। यदि मैं जिसको कविता पर अंश मात्र का भी दावा नहीं है, मान मंदिर और गुजरी महल को काल के ओठों की मुस्कान कहूँ तो महाकवि टैगोर के उस वाक्य का एक प्रकार से समर्थन ही करूँगा। जब 1527 में बाबर ने मान मंदिर और गुजरी महल को देखा, तब उनको बने 20 वर्ष हो चुके थे। सन 1507 में ये मंदिर और गुजरी महल के सृजन की कल्पना को mrignayani से प्रेरणा मिली होगी। बैजनाथ नायक बैजू बावरा मानसिंह mrignayani के गायक थे। गुजरी टोड़ी, मंगल गुजरी आदि राग इसी mrignayani के नाम पर बने हैं। mrignayani शौर्य और कला दोनों के लिए विख्यात थी।
mrignayani गुजर कुल की थी। राई गांव की दरिद्र कन्या शारीरिक बल और परम सौंदर्य के लिए ब्याह के पहले प्रसिद्ध हो गई थी। परंपरा में तो उसके विषय में यहाँ तक कहा गया है कि राजा मान सिंह राई गांव के जंगल में शिकार खेलने गए तो देखा कि mrignayani ने जंगली भैंसे को सींग पकड़कर मोड़ दिया। ग्वालियर गजेटियर में इसका उल्लेख है। फिर मैंने गुजरों में घूम फिरकर बातें की, उन्होंने भी उसी का समर्थन किया। उसके भाई की गढ़ी भी अब खंडहर हो गई है, परंतु उसके भाई अटल और लाखी के त्यागों के खंडहर नहीं हो सकते। वर्मा जी की इस टिप्पणी से याद आती हैं उनके उपन्यास jhansi ki rani lakshmi bai के परिशिष्ट की पंक्तियां जो उन्होंने जूही और काशीबाई के बलिदानों के लिए लिखी हैं। वे लिखते हैं, जूही की कोई कब्र नहीं बनी और न काशीबाई का कोई चैत्य। झांसी वालों के हृदय में जो आसीन हो उनको कब्र या चैत्य की क्या जरूरत। उपन्यास में आए हुए सभी चरित्र थोड़ों को छोड़कर ऐतिहासिक हैं। विजय जंगम लिंगायत था। ग्वालियर के किले के भीतर जैसे तैल मंदिर बना, उसी प्रकार कर्नाटक से विजय ग्वालियर में प्रादुर्भूत हुआ। लिंगायत संप्रदाय का वासव पुराण दक्षिण में बारहवीं शताब्दी में लिखा गया था। इस संप्रदाय में वर्ण भेद का तिरस्कार किया गया है। श्रम गायक को जो महत्व और गौरव वासन ने दिया, उसको देखकर दंग रह जाना पड़ता है। संसार के किसी भी देश में उस समय श्रम और श्रमिकों को गौरव नहीं दिया गया था। उसका श्रेय लिंगायत संप्रदाय के अधिष्ठाता को ही है। साथ ही अहिंसा, सदाचार और मादक वस्तु निरोध पर जोर दिया गया है। उससे जान पड़ता है जैसे अधिष्ठाता का जन्म बीसवीं सदी में हुआ हो। अधिष्ठाता ब्राह्मण थे और उनकी बहन एक क्षत्रिय नरेश को ब्याही गई थी, वो कभी बारहवीं शताब्दी में। विजय जंगम लिंगायत मानसिंह तोमर का मित्र था। मानसिंह ने इससे भी कुछ पाया तो कोई आश्चर्य नहीं। विजय जंगम मेरे मित्र श्रीयुक्त श्रीनारायण चतुर्वेदी सरस्वती संपादक के पूर्वज थे। जात पात ने भारत में रक्षात्मक काम भी किया और आज भी शायद कुछ कर रही हो, परंतु उसका विनाशात्मक काम भी कुछ कम नहीं हुआ है। अप्रैल सन 1950 में छपी एक घटना है। टेहरी अल्मोड़ा के एक गांव में एक लोहार ने बारह वर्ष हुए दूसरी जाति की लड़की के साथ विवाह कर लिया। बारह वर्ष तक यह लोहार जात पात से बाहर रहा। कहीं अब अप्रैल में गांव की नई पंचायत ने उसको बहाल किया। फिर पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में लाखी और अटल के सिर पर क्या क्या न बीती होगी, उसकी कल्पना ही की जा सकती है। लाखी और अटल की कथा के साथ नटों का संबंध है। नटों और नरवर के प्रसंग में एक दोहा प्रचलित है।
नरवर चढ़े न बेरनी, बूंदी छपे न छींट, गुदनौटा भोजन नहीं, एरच पके न ईंट। किवदंती है किसी ने एक नटनी बेड़नी को नरवर किले से बाहर रस्से पर टंगे टंगे जाकर, जो किले के बाहर एक पेड़ से बंधा हुआ था, चिट्ठी ले जाने को कहा और वचन दिया कि यदि चिट्ठी बाहर पहुंचा दो, नरवर का आधा राज्य दे दिया जाएगा। नटनी रस्से के सहारे किले से बाहर हो गई। जब उसी के सहारे वापस आ रही थी तो वचन देने वाले ने रस्से को काट दिया और नटनी नीचे खड्ड में गिरकर चकनाचूर हो गई। मैंने इस किंवदंती का दूसरे प्रकार से उपयोग किया है। mrignayani ने अपने ब्याह से पहले राजा मानसिंह से वचन ले लिए थे। उनमें से एक यह भी था कि राजा राई गांव से ग्वालियर किले तक सांक नदी की नहर ले जाएंगे। राजा ने यह नहर बनवाई, उसके चिन्ह अब भी वर्तमान हैं। एक किंवदंती है कि मानसिंह के 200 रानियां थीं। ग्वालियर किले के गाइड ने मुझको दूसरी किंवदंती का पता दिया कि राजा मानसिंह के एट आठ रानियां थीं। मैंने गाइड के शब्दों को ज्यों का त्यों उद्धृत कर दिया है। एट उन्हीं का है, न लिखता तो कहते मेरा अपमान किया, अंग्रेजी का एक ही शब्द बोला था उसको भी छोड़ दिया। मैंने गाइड की कही हुई बात को ही उपन्यास में मान्यता दी है। गाइड और गुजरों ने बताया कि mrignayani के दो पुत्र हुए थे, एक का नाम राजे और दूसरे का बाले। मानसिंह की बड़ी रानी से एक पुत्र विक्रमादित्य था जो मानसिंह के पीछे राजा हुआ। गाइड और गुजरों ने बताया कि राजे और बाले ईर्ष्यावश मारे जाने वाले थे कि उन्होंने आत्मवध कर लिया। मुझको ये परंपरा मान्य नहीं है। गुजरों की एक दूसरी परंपरा है कि mrignayani ने अपने पुत्रों को राज्य न दिलवाकर विक्रमादित्य को राज दिलवाया, मुझको यही मान्य है। उस बीहड़ भयंकर युग में मानसिंह को तुर्क पठान आक्रमणकारियों से निरंतर लड़ना पड़ा, परंतु उसके मन में मुसलमानों के प्रति कोई दोष नहीं रहा। उसने सिकंदर के भाई जलालुद्दीन के साथ आए हुए अनेक मुसलमानों को ग्वालियर में शरण और रक्षा प्रदान की। ललित कलाओं के लिए मानसिंह और mrignayani ने जो कुछ किया वो भारत के इतिहास में अमर रहेगा। बोधन ब्राह्मण ऐतिहासिक व्यक्ति हैं। अंत में Vrindavan lal Verma अपना आभार प्रकट करते हैं। कथा वस्तु के संग्रह में महामान्या महारानी साहब ग्वालियर, मध्य भारत के मंत्रिमंडल और ग्वालियर के पुरातत्व विभाग ने मेरी बहुत सहायता की है। मैं उनका बहुत कृतज्ञ हूँ। ग्वालियर पुरातत्व विभाग के डायरेक्टर श्री पाटिल का भी मैं आभारी हूँ, जिनके सौजन्य से मुझको ग्वालियर किला, मान मंदिर, गुजरी महल और राजा मानसिंह के चित्र मिले। ये महज इत्तेफाक नहीं है कि ग्वालियर राज्य Vrindavan lal Verma की तीन अमर कृतियों के केंद्र में रहा है।
jhansi ki rani lakshmi bai, माधव जी सिंधिया और mrignayani. इस तरह कथा, पात्र, स्थल, प्रकृति और कलाएं सब मिलकर बनाते हैं एक संपूर्ण उपन्यास जो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होता रहता है। ये बड़ी खूबी है Vrindavan lal Verma के लेखन की।